हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके YouTube channel invest forever में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट जरूर करिए क्योंकि लोगों के पास वीडियो नहीं पहुंच पा रही जस्ट because उन्होंने बेल आइकन को हिट नहीं कर रखा और बेल आइकन को हिट नहीं करेंगे तो यहाँ पर जो हम चीजें सिखाते हैं किस तरीके से मार्केट ऊपर जाएगी, किस तरीके से मार्केट नीचे जाएगी, वो आप यहाँ पर समझ नहीं पाएंगे। तो इस चीज को याद रखिए, बेल आइकन को हिट करिए, दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को जाके देखिए और के वीडियोस अच्छी अच्छी यहाँ पर आ रही है। ट्विटर पे फॉलो कर लीजिए, आप चाहे तो हमें यहाँ पर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, ओके। और दोनों जगह पर हम यहाँ पर अपनी शॉर्ट शॉर्ट वीडियो और नॉलेज वहाँ पर देते हुए नजर आते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं और जानेंगे यहाँ पर निफ्टी उसके और इंडेक्सेस से रिलेटेड और कुछ BREAKOUT STOCK से रिलेटेड। तो सबसे पहले हम बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी से रिलेटेड। तो निफ्टी फिफ्टी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने आपको बता दिया डोजी बनती हुई नजर आ रही है। और जब भी डोजी कह लीजिए या स्पिनिंग टॉप कह लीजिए इसे, जब भी इस तरीके के बनती है तो याद रखिए या तो इसका हाई तोड़ा ऊपर गया या लो तोड़ा तो नीचे आया। तो इसने इसका हाई तोड़ा और ऊपर गया और जो लाइन मैंने आप खींच रखी थी उसके ऊपर जाके क्लोज हुआ है। इसका मतलब क्या है कि इसने अपने रेजिस्टेंस को क्रॉस कर दिया है। अब क्या, अब सीधे यहाँ पर चीजें नजर आती है कहाँ पर, ये वाली लाइन पे अठारह हजार एक सौ तेरह, अठारह हजार एक सौ तेरह से पहले ओके मार्केट मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर रुकेगी। और अगर थोड़ा बहुत नीचे आती भी है तो याद रखिए ये एक तो यही इसका सपोर्ट है सत्रह चार सौ पचानवे के आसपास, बाकी अच्छा सपोर्ट यहाँ पर सत्रह चार सौ के आसपास नजर आता है। तो ये दो सपोर्ट की तरफ नजरें रखिएगा, बाकी मार्केट में एक तेजी अभी भी बरकरार है। तो निफ्टी फिफ्टी में इसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर चाहे तो फ्यूचर कर लीजिएगा, इसी के हिसाब से ऑप्शन कर लीजिएगा, इसी हिसाब से इंट्राडे कर लीजिएगा, जो करना है वो करिए, मार्केट में इसी हिसाब से होता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी स्मॉल कैप की। निफ्टी स्मॉल कैप आप देख सकते हैं, निफ्टी स्मॉल कैप में निफ्टी में तो तेजी होती हुई दिखाई दी, बट निफ्टी स्मॉल कैप में उस तरीके से तेजी नहीं हुई। तो ये डिफरेंस रहता है यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी में, स्मॉल कैप में और मिड कैप में। जब तेज भागता है तो याद रखिए निफ्टी ज्यादा तेज भागता हुआ नजर आता है, स्मॉल कैप उतना एज कंपेयर टू नहीं भागता। बट याद रखिए ये जो लाइन है ना, इसे यहाँ पर क्रॉस किया ये दो लाइन को, तो उससे सबसे तेज भागता हुआ नजर आएगा ये स्मॉल कैप। तो स्मॉल कैप इसी तरीके से काम करता है, जब रिटर्न देगा मल्टीबैगर रिटर्न देगा, और रिटर्न के मामले में भी यहाँ पर उससे आगे था, और अगर बात करें गिरने के मामले में तो भी उससे आगे है। तो यही स्मॉल कैप मिड कैप में। तो अब क्या हुआ है, यहाँ पर क्या बना है आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या था, एक यहाँ पर सपोर्ट था, उस सपोर्ट को यहाँ पर इसने बरकरार रखा और एक यहाँ पर हैमर बनाता हुआ नजर आया। हैमर मोस्टली यहाँ पर जब नीचे बनता है ना तब अच्छा बन, आ, अच्छा काम करता हुआ दिखाई देता है। बट स्टिल यहाँ पर नीचे एक हैमर बनाया और जब नीचे यहाँ पर हैमर निकाल बनाया तो इसके लिए सबसे पहले है ये रेजिस्टेंस कितना 9460, 9460 पे बार बार आके रुक रहा है, ये क्रॉस किया तो इसके बाद 9620 और इसे भी क्रॉस कर लिया तो सीधे यहाँ पर मार्केट में ये जाता हुआ दिखाई देगा इस लेवल पर। याद रखिए फिर इस लेवल 11000 के आसपास और 10000 के आसपास यहाँ के इसकी जर्नी तय होती हुई नजर आएगी। तो निफ्टी में इसी तरीके से आपको मिड कैप में ध्यान देना है।
मिड कैप हंड्रेड की बात करें तो सॉरी स्मॉल कैप में ध्यान देना, और मिड कैप की बात करें तो मिड कैप भी देखिए स्मॉल कैप निफ्टी के साथ साथ भागता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर भी मैंने उस दिन भी बताया था जब यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको बताया था किस तरीके से यहाँ पर भी डोजी बनती हुई नजर आ रही है। डोजी का ऊपर निकला, यहाँ पर ऊपर जाती हुई नजर आएगी। अगेन इसने क्या स्पिनिंग टॉप बना दिया, स्पिनिंग टॉप हमेशा या तो इसका लो टूटा तो गिरावट, हाई टूटा तो ऊपर। तो जिस तरीके से निफ्टी बता रहा है कि ऊपर जाता हुआ, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर गिरावट नहीं तेजी होती हुई नजर आएगी। ये इसका तीन तीस हजार चार सौ इक्यासी ये लेवल यहाँ पर से निकला तो सीधे यहाँ पर इकतीस हजार की तरफ यहाँ पर मार्केट जाता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप मोस्ट प्रोबेबली तेजी होती हुई दिखाई देगी, बट स्टॉप लॉस यही रखना है। और अगर इससे नीचे टूटा तो याद रखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस है उनतीस छह सौ इक्यासी के आसपास। अब बात कर लेते हैं NIFTY BANK की। NIFTY BANK यहाँ पर देख सकते हैं, NIFTY BANK में ये देखिए मैंने आपको बता दिया था। ये देखिए जो ये लाइंस मैंने खींच रखी है ना, हर एक लाइन का मतलब है सपोर्ट बता दिया, ये सपोर्ट है, यहाँ पर रेजिस्टेंस बता दिया, रेजिस्टेंस है। देखिए इसी रेजिस्टेंस को टच करके अब इसे इसके ऊपर निकलना बहुत जरूरी है। ओके, इसके ऊपर निकला तो यहाँ पर इंट्राडे में ही इंट्राडे में ही ये यहाँ पर जाता हुआ नजर आएगा और इंट्राडे में ही आपको लगभग अड़तीस हजार तीन सौ अड़तालीस के दर्शन करा देगा। और इसे भी क्रॉस किया तो सीधे ये अपने ऑल यहाँ पर हाई की तरफ जाएगा उनतालीस हजार तीन सौ पैंसठ, और फिर यहाँ पर शायद थोड़ी बहुत गिरावट होती हुई नजर आ सकती है और वो भी रिट्रेसमेंट होगी। उसके बाद फिर दोबारा एक सेकंड राउंड ऑफ जर्नी होती हुई नजर आएगी। तो NIFTY BANK में इसी तरीके से ट्रेड लेना है। बात करते हैं IT की, NIFTY IT, तो NIFTY IT में देखिए तेजी है। ओके, यहाँ पर इस हाई को निकालना बहुत जरूरी है, इस हाई को निकाला तो यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस यहाँ दिखाई देता है। ओके, और मेन यहाँ पर है ये धीरे धीरे करके शायद ये ऊपर जाता हुआ नजर आएगा, राउंडिंग बॉटम बनाता हुआ नजर आएगा और चीजें ऊपर जाती हुई नजर आएगी। पेशेंस के साथ वेट करना है, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा हम बात करते हैं ऑटो की, तो ऑटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऑटो में एक गिरावट थी, मैंने आपको बता दिया ये रेजिस्टेंस है, जब तक ये होल्ड है तब तक ठीक है। ओके, और ऊपर जब तक यहाँ पर इससे निकाल देता है तो तेजी है, अदरवाइज यहाँ पर इस रेंज में घूमता हुआ नजर आएगा और या तो ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ जाएगा। नीचे की तरफ जाता है तो याद रखिए गिरावट, अदरवाइज ऊपर की तरफ जाता है तो यहाँ पर कॉशियस वे में अपनाना है। बट यहाँ पर आपको याद रखिए केवल और केवल ट्रेडिंग करनी है, क्योंकि ऊपर के लेवल पे जाके आपको ये इंडेक्स अगेन यहाँ पर फंसाने की कोशिश कर सकता है। NIFTY METAL, NIFTY METAL आप देख सकते हैं। NIFTY METAL मैंने आपको बता दिया था, सबसे पहले तो यही रेजिस्टेंस है, बट स्टिल अगर ऊपर जाता है तो ये मेन रहेगा सत्तावन सौ नब्बे का, और उसके बाद चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको मेटल के स्टॉक्स में भी तेजी या मंदी करके चलना है। NIFTY PHARMA की बात करें तो NIFTY PHARMA आप यहाँ पर देख सकते हैं। NIFTY PHARMA में हमेशा मैंने आपको बता दिया है कि रिट्रेसमेंट हो रही है, उसका तेजी यहाँ पर दिखाई दे रही है। यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर जो कैंडल बन रही थी मैंने आपको बता दिया गिरावट के संकेत है, शायद गिरावट, तो गिरावट हुई, बट क्या हुआ कि इस रेजिस्टेंस को इसने, सॉरी इस सपोर्ट को इसने यहाँ पर होल्ड किया। ओके, और ये इसके लिए एक बेहतरीन सपोर्ट है।
ओके, यहाँ पर फिर दोबारा इसने एक हैमर टाइप में बना दिया है, ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है मुझे यहाँ पर ये चीजें। ओके, और यहाँ पर इसके लिए ये जो तेरह हजार दो सौ सत्तावन का लेवल है ये मेन इंपॉर्टेंट है। एक बार इसे यहाँ पर क्रॉस किया, सीधे यहाँ पर उनतालीस तेरह हजार और चौदह हजार की जर्नी, और फिर उसके बाद धीरे धीरे करके यहाँ पर चौदह हजार और उसके बाद चौदह हजार पंद्रह हजार की जर्नी ये तय करता हुआ नजर आएगा। राउंडिंग बॉटम की जब मैंने बात करी तो राउंडिंग बॉटम बनेगा, एक साथ नहीं चलेगा, रिट्रेसमेंट होकर चीजें चलती है। ये चीज मैं आपको बार बार समझाता हूँ। इसके अलावा एफएमसीजी सेक्टर, तो एफएमसीजी सेक्टर देख लीजिए। एफएमसीजी सेक्टर में हमने यहाँ पर लाइन खींच रखी है, ओके, कि इसी लाइन को जब तक ये क्रॉस ना करे तब तक यहाँ पर तेजी नहीं करनी। तो ये लाइन क्रॉस कर लेगा लगभग मेन लेवल तैतालीस हजार दो सौ इक्कीस, उसके बाद तेजी होगी। अदरवाइज नीचे के लेवल की बात करें तो बयालीस हजार छह सौ चौंतीस और अच्छा बयालीस हजार दो सौ अड़सठ के पास यहाँ पर अच्छा सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है। निफ्टी एनर्जी की बात करें तो निफ्टी एनर्जी में ऑलरेडी एक तेजी ऑलरेडी हो गई थी। ओके, तो यहाँ पर ज्यादा एक्साइटेड होने की जरूरत है नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नंबर उस तरीके से नहीं आ रहे कि यहाँ पर उस तरीके की तेजी दोबारा होती हुई दिखाई दे। एक बार ऑलरेडी तेजी हो गई है और जिस कंपनी के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं उसमें तेजी और भी रही है, जिसमें मैं BREAKOUT STOCKS की बात लेके आया हूँ तो उसमें एक स्टॉक्स है एनर्जी का जिसमें एक तेजी होती हुई नजर आ रही है। सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट यहाँ पर बना हुआ है छब्बीस हजार दो सौ अट्ठानवे के आसपास। ओके, यहाँ पर भी शायद धीरे धीरे करके चीजें ऊपर जा सकती है और यहाँ पर थोड़ा सा कॉशियस रहने की जरूरत है, बस यही कहूंगा। ऊपर का लेवल जब तक ये निकालना दे सत्ताईस दो सौ सत्तर के ऊपर ना जाए तब तक तेजी करके आपको चलनी नहीं है। अब बात करते हैं कुछ BREAKOUT STOCKS की। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपके लिए कुछ नए स्टॉक्स लेके आया हूँ, जिसमें से सबसे पहले है MADHAV MARBLE एंड ग्रेनाइट। ये स्टॉक्स की तरफ आपको ध्यान देना है। पचपन रुपए का स्टॉक्स है। ओके, पचपन रुपए का स्टॉक्स है और यहाँ पर देखिए बीस परसेंट का अपर सर्किट लगा है और इसमें मुझे लगता है दोबारा यहाँ पर जो ये ब्रेकआउट था ना, ये जो डबल टॉप का ब्रेकआउट यहाँ पर ये होता हुआ नजर आया और इसकी जो ये ब्रेकआउट हुआ है तो ये सपोर्ट यहाँ पर समझ लीजिए। और ऊपर के लेवल की बात करें तो ऊपर का लेवल मुझे यहाँ पर नजर आता है कि यहाँ पर एक अच्छी खासी तेजी इस लेवल तक होती हुई नजर आ सकती है। साठ का लेवल ये शायद बहुत जल्दी अपना सकता है। रिजल्ट पे भी हमें साथ साथ ध्यान देना है, कंपनी का ध्यान देना। MADHAV MARBLE ये शेयर भी ऊपर की तरफ जाएगा। बाकी अगर गिरावट होती है तो याद रखिए फिर सपोर्ट के साथ काम करना है। और इंटरडे कर रहे हैं तो इंटरडे में यहाँ पर यहाँ पर स्टॉप लॉस तो लगाना ही पड़ेगा। जब हम कैंडल के हिसाब से लेंगे तो वो इसके हिसाब से हम यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाएंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पर एक और स्टॉक से the Sandesh. Okay, Sandesh company again 20% का यहाँ पर भी अपर सर्किट लगा है और यहाँ पर आप देखेंगे चार्ट तो अगेन यहाँ पर ब्रेकआउट की तरफ आ गया है शेयर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रेकआउट। ओके, इस पर्टिकुलर लेवल या फिर मैं एक अलग लेवल आपको बता देता हूँ।
ये है आठ हजार चौहत्तर का, सॉरी आठ सौ चौहत्तर का लेवल या आठ सौ पंद्रह का, आठ सौ पचहत्तर का, आठ सौ पचहत्तर का लेवल निकाला तो एक तेजी होती हुई दिखाई देगी जो इसे शायद एक हजार इक्यासी तक पूरा लेके जा सकती है और एक हजार इक्यासी तक अगर लेके जाती है तो याद रखिए एक अच्छे खासा पैसा आपका यहाँ पर बनता हुआ नजर आता है। लगभग 24 से 25% का अपसाइड शायद आपको चुटकियों में यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ सकता है। इसके अलावा यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टॉक्स की तरफ ध्यान दे रहा है भारत रोप्स, इससे रिलेटेड मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, नेक्स्ट वीडियो इसी की आएगी, तो इसकी तरफ ध्यान क्यों देना, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको मल्टी बैगर रिटर्न मिल के मिल सकते हैं। मल्टी बैगर मतलब मल्टी बैगर, ये शेयर आपको अच्छे खासे डबल आपके पैसे अभी करने की पूरी काबिलियत रखता है। 20% के अपर सर्किट पे चल रहा है। अब यहाँ पर बात करें, ये हाई जो इसने निकाला, एग्जैक्ट हाई मैं आपको बता देता हूँ 92.55 मतलब लगभग 93, 93 का लेवल यहाँ पर निकला तो यहाँ पर क्या करना है, तेजी करनी है, अदरवाइज हो भी सकता है कि 93 के लेवल को टच करके चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे। ओके, तो इसी हिसाब से आपको यहाँ पर काम करना है और इसी हिसाब को थोड़ा सा आ, इस तरीके से काम करना होता है इंटरडे के बेसिस पे। इसके अलावा हम बात करेंगे अपोलो, अपोलो सिंधु हॉस्ट, ये होटल्स। ओके, इसकी तरफ ध्यान देना है। ये पर्टिकुलर स्टॉक्स भी देखिए 13% भागता हुआ नजर आया। और यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आया, यहाँ पर याद देखिए, यहाँ पर जो लेवल था ना, यहाँ पर इस लेवल को यहाँ पर ये टच करता हुआ नजर आया और यहाँ पर बंद होता हुआ नजर आया। अब यहाँ पर क्या है, सिंपली ये इसके लिए रेजिस्टेंस है, कोशिश करेगा ये शायद इसे यहाँ पर दोबारा टच करने की और फिर उसके बाद नीचे जाए या इसके ऊपर चले जाता है तो याद रखिए लगातार इसमें तेजी होगी और तेजी जो इसे अच्छे खासे और भी तेजी यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। तो इस लेवल को ध्यान रखना। आज के लिए शायद ये ट्रेड ना हो, कल के लिए ट्रेड ना हो, बट जैसे यहाँ पर इस लेवल को क्रॉस करेगा तो उस दिन ट्रेड यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा, तो इसकी तरफ ध्यान दीजिए। इसके अलावा आपको एक और वीडियो मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ रेप्रो इंडिया से रिलेटेड, इसकी तरफ भी ध्यान देना है। क्यों देना है वो जब वीडियो बनाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा कि इसकी तरफ ध्यान देना है। यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए इसने एक ब्रेकआउट दिया है, यहाँ पर इस लेवल से निकला है, डबल, डबल टॉप का ब्रेकआउट है। और चीजें अगर यहाँ से इसका जो हाई है चार सौ अड़सठ का अभी का जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का वो निकला तो शायद ये आपको चार सौ पिचासी इंटरडे या चार सौ इक्यानवे का लेवल यहाँ पर दिखा दे सकती है। और जिस हिसाब से यहाँ पर कैंडल बन रही है शायद ये और ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। और जो वीडियो बनाऊंगा उसे देख लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगी कि क्यों ये शेयर आपको दोबारा मल्टी बैगर रिटर्न्स देता हुआ नजर आएगा। ओके, आने वाले टाइम में, तुरंत नहीं, आने वाले टाइम में। JSW ENERGY बात कर लेते हैं इसकी भी। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि एनर्जी के स्टॉक्स में इतना दम नहीं दिखाई देता, बट कुछ एनर्जी के स्टॉक्स में काफी दम है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अच्छे रिजल्ट आए हैं।
तो जेएसडब्ल्यू देखिए नौ परसेंट भागा है और लगभग लगभग सेवेंटी फोर परसेंट के रिटर्न ये बीस जून से लेके अभी तक यहाँ पर दिख चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पर इस शेयर की, तो यहाँ पर आप शेयर की तरफ जाएंगे तो आपको पता चलेगा जो मैंने आपको ये सिखाया है कि कैसे यहाँ पर एक सीक्रेट लाइन जो होती है प्लेलिस्ट को गो थ्रू करिएगा। यहाँ पर देखिए टेक्निकल की एनालिसिस कर रखी है, तो इसमें मैंने आपको एक चीज सिखाई है, उसके बेसिस पे आप यहाँ पर देखेंगे तो ये लाइन को देखिए टच करके चीजें ऊपर गई, इस लाइन को नीचे आती हुई दिखाई दी। अब क्या, अब ये से या तो इस जो इसका हाई था तीन सौ सत्रह इसे निकाले या फिर इस लेवल को निकालता हुआ दिखाई दे। इन, इन लेवल को निकाला तो चीजें ऊपर जाती हुई नजर आएगी। तीन सौ पच्चीस का लेवल निकाला तो अगेन तीन सौ चौवन और तीन सौ चौवन का लेवल निकाला चार सौ छह, तो इसमें तेजी होती हुई दिखाई देती है जेएसडब्ल्यू की तरफ, बट थोड़ा कॉशियस वे में। क्यों? क्योंकि ऊपर के चीज आके थोड़ा फंसा सकती है, फिर चीजें नीचे जा सकती है। JSW ENERGY की तरफ क्या करना है आपको ध्यान देना। तो ऐसे ये छह stocks as well as index के बारे में मैंने आपको बताया है। स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं, स्टॉप लॉस मैंने बता रखा है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो मिलते हैं। So thank you so much, God bless.